राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel K S Radhe Krishna Shringar में आपका स्वागत है। दोस्तों, सावन का पांचवा और आखिरी सोमवार 3 अगस्त को है। मान्यता है कि सावन का महीना महादेव को प्रिय है। ऐसे में सावन में भोलेनाथ की पूजा उपासना का विशेष महत्व होता है। यूँ तो सावन महीने का खास महत्व होता है, लेकिन इस बार सावन का आखिरी सोमवार कई मान्यताओं में खास है। सावन के आखिरी सोमवार को प्रीति और आयुष्मान योग बन रहे हैं। मान्यता है कि इस शुभ संयोग में पूजा करने से पूजा का फल दोगुना मिलता है। मान्यता है कि भगवान शिव अपने भक्तों की मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। सावन के आखिरी सोमवार के दिन पूर्णिमा तिथि है। इस दिन चंद्रमा के मकर राशि में होने से प्रीति योग बन रहा है। ज्योतिषाचार्यों के मुताबिक यह शुभ संयोग सुबह छह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद आयुष्मान योग लग जाएगा। दोस्तों, सावन के आखिरी सोमवार को पूर्णिमा तिथि है। पूर्णिमा तिथि सोमवार को होने से यह सोमवती पूर्णिमा के नाम से कही जाती है। जिस प्रकार शास्त्रों में सोमवती अमावस्या और सूर्य ग्रहण का महत्व होता है, उससे कई ज़्यादा महत्व सोमवती पूर्णिमा का होता है। अब पूरे सैतालीस साल बाद सोमवती पूर्णिमा लग रही है। इसके बाद सोमवती पूर्णिमा 2024 में लगेगी। सोमवती पूर्णिमा इस बार बहुत ही खास योगों में आ रही है। यह अपने साथ बहुत ही शुभ संयोग ला रही है। सावन की पूर्णिमा और सोमवार के इस अद्भुत संयोग को सौम्य तिथि माना जाता है। मान्यता है कि इस शुभ संयोग में पूजा करने से हर क्षेत्र में सफलता हासिल होती है। इस बार सावन के आखिरी सोमवार को ही रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाएगा। सावन के आखिरी सोमवार रक्षाबंधन का त्योहार दुर्लभ संयोग लेकर आ रहा है। कहते हैं कि इस दिन उपवास करने से पूजा का फल दुगना मिलता है। मान्यता है कि आखिरी सोमवार के दिन भगवान शिव माता पार्वती जी धरती पर भ्रमण करते हैं और अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। दोस्तों, जहाँ सावन का सोमवार सोमवती पूर्णिमा अपना विशेष महत्व रखते हैं, वहीं सावन के सोमवार के दिन पड़ने वाले रक्षाबंधन का विशेष महत्व होता है। हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि सावन के सोमवार पर पड़ने वाले रक्षाबंधन पर जो कोई व्यक्ति भगवान शिव, माता पार्वती जी को, भगवान विष्णु, maa laxmi जी, भगवान गणेश जी को रक्षा सूत्र बांधते हैं तो भगवान हमेशा उनकी रक्षा करते हैं। ऐसे में भाई बहनों को मिलकर भगवान को रक्षा सूत्र बांधना चाहिए। इस रक्षा सूत्र को साल भर आप अपने हाथ पर बांधे रह सकते हैं। इससे आपके और आपके परिवार की रक्षा होगी। दोस्तों, सावन के आखिरी सोमवार पर प्रत्येक व्यक्ति को शिवलिंग पर जल अर्पित अवश्य ही करना चाहिए।
आप अगर साल भर शिवलिंग पर जल नहीं चढ़ाते और आपने सावन के किसी सोमवार पर जल नहीं चढ़ाया, पर आखिरी सोमवार पर भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के लिए शिवलिंग पर जल अर्पित करें। शिवलिंग पर अक्सर जल और बेलपत्र को चढ़ाया ही जाता है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत कुछ अर्पित किया जाता है। शिव जी का कई प्रकार के द्रव्यों से अभिषेक किया जाता है। सभी तरह के अभिषेक का अलग अलग फल दिया गया है। शिव पुराण के अनुसार किस द्रव्य से अभिषेक करने से क्या फल मिलता है और उससे क्या फायदा होता है, आप अपनी प्रत्येक मनोकामना की पूर्ति के लिए भगवान शिव के शिवलिंग पर तरह तरह के जल अर्पित कर सकते हैं और जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होगी। अगर आप लंबे समय से बीमार हैं या आपको कोई असाध्य रोग है या आपके परिवार में कोई व्यक्ति ऐसा है जिसे कोई बीमारी है और उस बीमारी से छुटकारा नहीं मिल रहा है, तो आप सावन की पूर्णिमा पर जल में कुशा यानी घास डालकर उससे भगवान शिव का अभिषेक करें। इससे लंबे समय से आ रही बीमारियों से पीछा छूट जाता है और व्यक्ति स्वस्थ और निरोगी हो जाता है। अगर आपको धन हानि होती है, घर में रुपया टिकता नहीं है, धन की कमी है, कोई रोजगार नहीं लग रहा है, तो आप भगवान शिव को मधुयुक्त जल से अभिषेक करें, यानी कि जल में थोड़ा सा शहद डालकर उससे सावन की पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का अभिषेक जरूर करें। इससे धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। सावन के आखिरी सोमवार को यानी सावन पूर्णिमा पर प्रत्येक व्यक्ति को भगवान शिव का तीर्थ स्थल के जलों से यानी गंगा, यमुना, सरस्वती आदि तीर्थ स्थलों के जल से अभिषेक करना चाहिए। शिव पुराण में बताया गया है कि ऐसा करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है, उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में maa laxmi का आगमन हो, आप पर हमेशा maa laxmi की कृपा बनी रहे, तो आपको सावन पूर्णिमा पर, सावन के आखिरी सोमवार पर भगवान शिव का गन्ने के रस से अभिषेक करना चाहिए। इससे maa laxmi का घर में हमेशा स्थिर वास रहता है। आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो पूर्ण नहीं हो रही है, तो आप सावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का दूध से अभिषेक करें। शिव पुराण में कहा गया है कि सावन पूर्णिमा के दिन या सावन सोमवार के दिन या प्रत्येक सोमवार के दिन जो भी व्यक्ति भगवान शिव का दूध से अभिषेक करते हैं, भगवान शिव उनकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं।
शिव पुराण में ऐसा भी कहा गया है कि कोई भी ऐसी मनोकामना हो जो कभी पूर्ण होनी ना हो, पर उसको भी भगवान शिव सावन पूर्णिमा के दिन जल अभिषेक और दूध अभिषेक करने से पूर्ण कर देते हैं। दोस्तों, अगर आपके जीवन में कष्ट खत्म होने का नाम नहीं लेते, आपको ऐसा लगता है कि इन दुखों का कभी अंत नहीं होगा और समस्त कार्यों में रुकावट आती है, तो आप सावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करें। ऐसा करने से हर प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं और किसी भी क्षेत्र में आ रही रुकावट दूर होकर उस क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है। दोस्तों, अगर आप एग्जाम में बैठ रहे हैं, उसमें आपको अच्छे अंक प्राप्त नहीं हो रहे, सफलता प्राप्त नहीं हो रही है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, हर वक्त इधर उधर मन भागता रहता है, तो आपको सावन के सोमवार के दिन और सावन पूर्णिमा या प्रत्येक सोमवार के दिन भगवान शिव को दूध शक्कर मिश्रित जल से अभिषेक करना चाहिए। ऐसे विद्यार्थियों को विद्या और सुबुद्धि प्राप्त होती है। जिन व्यक्तियों के घर में संतान नहीं है, निसंतान दंपतियों को या जिनकी संतान है और संतान का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, संतान परेशान रहती है, उनको भगवान शिव का सावन पूर्णिमा के दिन घी से अभिषेक करना चाहिए। ऐसा करने से वंश वृद्धि होती है। निसंतान दंपतियों को संतान की प्राप्ति होती है और जिनके संतान है उनकी संतान धनवान, सुखी और निरोगी रहती है। दोस्तों, शिव पुराण में बताया गया है कि आपको अगर कोई रोग और शत्रु परेशान कर रहे हैं, उनका कभी अंत नहीं हो रहा, आपके ऐसे शत्रु हैं जो आपके जीवन के हर क्षेत्र में बाधा डालते रहते हैं, तो आपको उनसे छुटकारा पाने के लिए सावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का सरसों के तेल से अभिषेक करना चाहिए। इससे रोग और शत्रु दोनों का ही नाश हो जाता है। दोस्तों, शिव पुराण में बताया गया है कि व्यक्ति से उसके जीवन काल में अगर जाने अनजाने में कोई पाप हो जाए और उस पाप से उसका छुटकारा नहीं होता, तो उसके जीवन में हमेशा अड़चन और दुख परेशानी आती रहती है। इससे मुक्ति पाने के लिए सावन पूर्णिमा के दिन प्रत्येक व्यक्ति को शुद्ध शहद से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। यानी आप इसे जल के लोटे में ना डालें, थोड़ा सा कटोरी में शहद लेकर उससे भगवान शिव की शिवलिंग का अभिषेक करें। इससे जीवन में आ रहे सभी कष्ट दूर होकर पापों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, सावन के आखिरी सोमवार के दिन जब आप भगवान शिव पर यह सभी द्रव्य अर्पित करें तो आप इन विशेष सावधानियों को जरूर बरतें। एक तो स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें।
हो सके तो आप सफ़ेद या गुलाबी रंग के वस्त्र धारण करें। दोस्तों, सावन के आखिरी सोमवार श्रावणी पूर्णिमा के इस शुभ संयोग पर आप भगवान शिव को एक वस्तु ज़रूर अर्पित करें। आप जो भी द्रव्य भगवान को अर्पित करें, उस द्रव्य के लोटे में, यानी उस जल के लोटे में आप थोड़ी सी भस्म डाल लें, क्योंकि भगवान शिव को भस्म अति प्रिय होती है। भगवान शिव का अभिषेक जो व्यक्ति भस्म से करते हैं, उनकी समस्त मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं, चाहे वह व्यवसाय संबंधी हो, चाहे धन संबंधी हो, चाहे संतान संबंधी हो, चाहे कोई रोग हो, शत्रु हो, या कोई ऐसी इच्छा हो जो पूर्ण होनी ही ना हो, वह सभी इच्छाएँ भगवान शिव को सिर्फ भस्म अर्पित करने मात्र से हो जाती हैं। इसलिए आप जो भी द्रव्य, चाहे गन्ने का रस हो, शक्कर हो, दही हो, गंगा जल हो, चढ़ाएँ, उसके लोटे में थोड़ी सी भस्म डाल लें। अगर आप पर भस्म ना हो तो इसके लिए आप एक छोटी सी धूप बत्ती जलाकर उससे भी भस्म तैयार कर सकते हैं, या आप गाय माता के कंडे पर, उपले पर भी थोड़ी सी भस्म तैयार कर सकते हैं। उसे जल के लोटे में डालकर उससे भगवान शिव का अभिषेक करें। इससे आपके जीवन की सभी समस्याएँ समाप्त होकर घर में सुख समृद्धि, धन वैभव आएगा और सभी प्रकार की गरीबी और रोगों से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, अगर आप पर यह सभी द्रव्य ना हो तो आप भगवान शिव को एक लोटे में शुद्ध जल भरकर उसमें थोड़ी सी भस्म डालकर भी अभिषेक कर देंगे तो भगवान भोलेनाथ इतने दयालु और इतने सीधे साधे हैं कि वह आपकी समस्त मनोकामनाएँ तुरंत पूरी कर देंगे। दोस्तों, भगवान शिव पर जल चढ़ाने के बाद आप एक बात जरूर ध्यान रखें कि आप अगर भगवान शिव पर बेलपत्र और धतूरा चढ़ा सकते हैं तो आप उन पर आखिरी सोमवार और पूर्णिमा के संयोग पर बेलपत्र और धतूरा जरूर चढ़ाएँ और भगवान शिव के आगे एक शुद्ध देसी घी का दिया जलाएं और इसके बाद पुरुष ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें और महिलाएं और कन्याएं वहीं बैठकर नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप जरूर करें। मंत्र जाप करने के बाद आप समस्त परिवार का पूजन करें, उन्हें प्रणाम करें। आपकी जो भी मनोकामनाएं इच्छाएं हों वह भगवान शिव के आगे बोलें। सावन माह के इस आखिरी सोमवार और पूर्णिमा के संयोग पर भगवान शिव आप पर कृपा जरूर करेंगे और आपकी मनोकामना पूर्ण करेंगे। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को अपने मित्रों रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वह भी इससे लाभ प्राप्त कर सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल ks3 Radhe-Krishna Shringar को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.